सुप्रभात। पिछले पीरियड में हमने देखा था मांझा मेरे मन, इस पाठ की शुरुआत और उसमें लगभग आधा पाठ अपना हो गया है। उसमें आज आगे देखेंगे। उससे पूर्व गांधी जी के सुंदर विचार। ऐसे जियो जैसे कि तुम कल मरने वाले हो। ऐसे सीखो कि तुम हमेशा के लिए जीने वाले हो। मतलब यहाँ बताया है कि जीते समय हर पल का आनंद लेना चाहिए, क्योंकि अब जीवन मेरा ख़त्म होगा तो उससे पहले मैं अच्छे कार्य करता रहूँ, अच्छी तरह से अपने जीवन का उपभोग करता रहूँ। लेकिन सीखो तुम ऐसे कि तुम्हारी शिक्षा इतनी हो कि तुम जीवन भर वो तुम्हें काम आए, कि हमेशा के लिए जीने वाले हो। उस तरह से तुम ऐसे सीखो, ऐसे आदर्श बनकर रहो। आपकी शिक्षा आपको इस तरह से मदद करेगी कि वह आपको जीवन भर आदत देती रहेगी। आपको जीवन में यशस्वी शिक्षा का बनाती है और इसीलिए सीखना अच्छा है। खैर, आगे हम अपने पाठ की तरफ मुड़ते हैं। हमने देखा था कि लेखक अब व्यायाम करने का निश्चय करते हैं और उस तरह से आगे तैयार हो जाते हैं। मैंने वह मुगदल विगदल यानी व्यायाम के सब सामान लेकर निर्णय करते हैं कि कल से व्यायाम शुरू। अब आगे देखते हैं। मैं रुआसा होकर कहा, तुम साथ दो तो मुश्किल कुछ भी नहीं। सच पूछो तो आज तक मैंने देखा ही नहीं कि यह सूरज निकलता किधर से है। मन ने बिल्कुल घबरा कर कहा, लेकिन दौड़ोगे कैसे? मैंने लापरवाही से जवाब दिया, दोनों पैरों से। ओस से भीगा मैदान, दौड़ता हुआ मैं, उगता हुआ सूरज। आह, कितना सुंदर दृश्य होगा। सुबह उठकर सभी को दौड़ना चाहिए। सुबह उठते ही औरतें चूल्हा जला देती हैं। आंखें खुलते ही भुक्कड़ों की तरह खाने की फिक्र में लग जाना बुरी बात है। सुबह उठना तो बहुत आसान बात है।
दोनों आंखें खोलकर चारपाई से उतरे, ढाई तीन हजार दंड बैठकें निकाली, मैदान में पंद्रह बीस चक्कर दौड़े, फिर लौटकर मुगदर हिलाना शुरू कर दिया। मेरा मन यह सब कुछ सुनकर हंसने लगा। मैंने रोकर कहा, देखो यार, हंसने से काम नहीं चलेगा, सुबह खूब सवेरे जागना पड़ेगा। मन ने कहा, अच्छा अब सो जाओ। आंखें लगते ही मैंने सपना देखने लगा कि मैदान में तेजी से दौड़ रहा हूँ, कुत्ते भौंक रहे हैं। यहाँ लेखक बता रहे हैं कि उसने निर्णय तो किया कि अब हम व्यायाम करेंगे और इसीलिए उनका मन कह रहा है कि ये तुमसे कुछ होने वाला नहीं है, तू कहाँ भागेगा, सुबह सुबह भागना चाहिए, व्यायाम करना चाहिए, लेकिन तुम कहाँ, तुम तो सुबह उठते ही पहले जैसे ही औरतें चूल्हा जलाती है तो खाना क्या बना है यह पहले सोचते हो, तुमसे कहाँ दौड़ा जाए। और यह लेखक बता रहे हैं कि सुबह क्या क्या करना चाहिए। दंड बैठक ढाई तीन हजार, इनसे दो तीन नहीं निकल रहे हैं और ढाई तीन हजार की चर्चा यह व्यंग्यात्मक उन्होंने बताया है। पंद्रह बीस चक्कर मैदान के लगाना और फिर मुगदर मुगदर आपको पिछले लेसन में दिखाया था, लकड़े का व्यायाम करने का वह साधन, वह हिलाना शुरू। मेरा मन, लेखक का मन यह सब सुनकर हंसने लगा कि ये तुमसे होने वाला है, कब से मैं सुनता हूँ, तुम्हारा मन संकल्प करता है, करता कुछ नहीं। और इसीलिए वह सोचने लगा कि अभी पहले मन ने कहा अभी तो सो जाओ, तुम्हारा संकल्प कल से शुरू होना है, सुबह उठना है तो पहले अभी ठीक से सो जाओ। और वह सोए तो आंख लगते ही उन्होंने सपना देखना शुरू किया। सपने में क्या देखा तो मैदान में तेजी से वे दौड़ रहे हैं, कुत्ते भौंक रहे हैं और गाय रंभा रही है, मुर्गे बांग दे रहे हैं। अचानक एक विलायती किस्म का कुत्ता मेरे दाहिने पैर से लिपट गया। मैंने पाँव को जोरों से झटका कि आंखें आंख खुल गई। देखता क्या हूँ कि मैं फर्श पर पड़ा हूँ, टेबल मेरे ऊपर है और सारा परिवार चीख चीख कर मुझे टेबल के नीचे से निकाल रहा है। खैर, किसी तरह लंगड़ाता हुआ चारपाई पर गया कि याद आया मुझे तो व्यायाम करना है। मन ने कहा व्यायाम करने के लिए गहरी नींद बहुत ज़रूरी है, तुम्हें चोट भी काफ़ी आ गई है, सो जाओ।
मैंने कहा, लेकिन शायद दूर बाग में चिड़िया ने चहचहाना शुरू कर दिया है। मन ने समझाया, ये चिड़िया नहीं, बगल वाले कमरे में तुम्हारी पत्नी की चूड़ियाँ बोल रही है। उन्होंने करवट बदली होगी। मैंने नींद की ओर कदम बढ़ाते हुए अनुभव किया। मन व्यंग्यपूर्वक हंस रहा था। मन बड़ा दुस्साहसी था। यहाँ भी व्यंग करते हुए कहा है कि मैं दौड़ रहा हूँ, कुत्ते भौंक रहे हैं, सुबह का वातावरण है, गाय रंबा रही है, यानी गाय आवाज़ कर रही है सुबह सुबह, वह आवाज़ निकाल रही है और मुर्गा भी बांग दे रहा है कि सुबह हुई। यह सपना देख रहे थे और अचानक दौड़ते दौड़ते वहाँ और कोई आए थे तो उनके साथ का विलायती किस्म का एक कुत्ता उनके दायरे पैरे से, पैर से लिपट गया। वे डर गए और पाँव जोर से झटका उसे हटाने के लिए। तो आँख खुल गई, यानी नींद में ही उन्होंने पैर झटके और वो देखा तो क्या वो फर्श पर गिर पड़े, यानी कॉट पर से नीचे, और टेबल उनके ऊपर है। सारा परिवार एक तो है मोटे, तो सारा परिवार चीख चीख कर उनसे उन्हें टेबल से निकाल रहा था। खैर किस्मत किसी तरह से लंगड़ाता हुआ, यानी पैर में चोट आई थी, किसी तरह से लंगड़ाते हुए वह खड़े हो गए, चारपाई पर गया। याद आया मुझे कि व्यायाम करना है। मन ने कहा व्यायाम करने वाले के लिए गहरी नींद जरूरी है, यानी पहले तुम सो जाओ ठीक से, क्योंकि तुम्हारी नींद पूरी नहीं हुई है, तुम्हें चोट भी काफ़ी आ गई है, सो जाओ। और कहा कि तुम सो जाओ। मैंने कहा लेकिन शायद दूर बाग में चिड़िया चहचहाना शुरू किया, यानी सुबह हो गई है, यानी मेरी नींद पूरी हो गई है, चलो मैं व्यायाम करता हूँ। मन ने समझाया कि नहीं सुबह नहीं हुई, डरो मत, बगल वाले कमरे में तुम्हारी पत्नी सोई है, उनकी चूड़ियों की आवाज़ है, शायद उन्होंने करवट बदली होगी और चूड़ियाँ खनकी होगी। मैंने नींद की ओर कदम बढ़ाते हुए, यानी लेखक वापस, यानी यहाँ क्या दिखाया है कि मन अपना जो होता है वह किस तरह से अपने अनुकूल, यानी मन में इच्छा होती है, फिर भी हमारा मन जो है, शरीर कहता है चलो, मन कहता है नहीं। यह द्विधा की बातें यहाँ बताई है। और हम द्विविधा में एक मन कहता है नहीं व्यायाम करना है, दूसरा कहता है नहीं ठीक है कल से देखेंगे। ये बातें यहाँ व्यंग्यात्मक रूप से लेखक ने बताई हैं।
हर रोज की तरह सुबह साढ़े नौ बजे आँख खुली, यानी ये बड़े सूर्यवंशी है कि आराम से उठना है, साढ़े नौ बजे आँख खुली हमेशा की तरह। यानी सुबह उन्होंने पहले बताया है कि सूरज कहाँ से उगता है यही इन्हें पता नहीं। कैसे पता होगा जब सूरज आधा आसमान में चला जाता है तब ये उठते हैं, तो सूरज कहाँ से उगता है ये कहाँ से पता चलेगा। तो ये साढ़े नौ बजे वो जागते हैं। साढ़े नौ बजे जागने के बाद सूरज काफ़ी ऊपर आता है आसमान में, तो कैसे पता चलेगा। जैसे बहुत सारे लोग अभी लॉकडाउन में भी आराम से जागने वाले लोग हैं ही, तो वह आराम से कुछ लोग आराम से ही जागेंगे तो पता नहीं चलेगा कहाँ सूरज उग रहा है। नाश्ते की टेबल पर मैंने ऐलान किया, सुन लो कान खोलकर, पाँव की मोच ठीक होते ही मैं मोटापे के खिलाफ लड़ाई शुरू करूंगा। खाना बंद, दौड़ना और कसरत चालू। किसी पर मेरी धमकी का असर न हुआ। पत्नी ने तीसरी बार हलवे से पूरा प्लेट भरते हुए कहा, घर में परहेज करते हो तो होटल में डटा लेते हो। मैंने कहा, इस बार मैंने संकल्प किया है, जिस तरह ऋषि सिर्फ हवा पानी से रहते हैं उसी तरह मैं भी रहूंगा। पत्नी ने मुस्कुराते हुए कहा, खैर जब तक मौज है तब तक खाओगे ना। मैंने चौथी बार हलवा लेते हुए कहा, छोड़ने के पहले मैं भोजनानंद का चरम सीमा पर पहुंचा देना चाहता हूँ। इतना खा लूं कि खाने की इच्छा ही न रह जाए। यह वाम मार्गी कायदा है। उस रात नींद में मैंने पता नहीं कितने जोर से टेबल में ठोकर मारी थी कि पाँच महीने बीत गए पर मोच ठीक नहीं हुई। यो चलने फिरने में कोई कष्ट न था, मगर जो ही खाना कम करने या व्यायाम करने का विचार मन में आता, बाएं पैर के अंगूठे में टीस उठने लगती। देखो यहाँ भी उन्होंने व्यंग्यात्मक रूप से कहा है कि हर रोज की तरह सुबह साढ़े नौ बजे वो उठे और नाश्ते के टेबल पर जाकर वहाँ बैठ गए नाश्ता करने के लिए। और क्या कहा कि कान खोलकर सुनो, मैं आप मेरे पैर में मोच आई है, इसीलिए मैं अभी व्यायाम करना कल मैंने बताया था, लेकिन आज से ज़रा पैर में मोच है इसलिए दौड़ नहीं सकता हूँ, लेकिन जैसे ही ठीक हो जाएगी मोटापे के खिलाफ लड़ाई शुरू, खाना बंद और दौड़ना और कसरत शुरू। ये हमेशा लेखक कहते थे और इसीलिए उन्होंने क्या कहा है कि मेरी इस धमकी का किसी पर असर नहीं हुआ घर में, क्योंकि सभी को पता है ये हमेशा बोलते हैं और करते कुछ नहीं है। पत्नी ने तीसरी बार हलवे से पूरा प्लेट भरा, हलवा जो मैंने चित्र में दिखाया है।
वह हलवा जो है, वह तीसरी प्लेट खाई, यानी कितना खाते हैं देखो तो बड़े होंगे, मोटे होंगे, नहीं तो क्या। तो तीसरी प्लेट भरते हुए कहा कि घर में परहेज करते हो, परहेज करना यानी हम घर में खाने से खाना नहीं खाते हो कि नहीं नहीं चाहिए, लेकिन बाहर जाकर वहाँ अच्छी तरह से खा लेते हो, वहाँ तो फिर फ़ायदा क्या, यहाँ नहीं खाते हो बाहर खाते हो, वो तो ज़्यादा हानिकारक है। मैंने कहा इस बार मैंने संकल्प ही किया है, यानी निश्चय, दृढ़ निश्चय किया है, ऋषि मुनियों की तरह मैं केवल हवा पानी खाकर रहूँगा, बाकी कुछ नहीं। पत्नी ने मुस्कुराते हुए कहा, खैर जब तक पैर में मोच है तब तक तो खाओगे ना, यानी तब तक खाओगे। तो उन्होंने कहा कि छोड़ने से पहले, यानी ये खाना पीना मैं जब बंद करूँगा उससे पहले मैं भोजनानंद, भोजन का आनंद चरम सीमा तक पहुँचा देना चाहता हूँ, यानी लास्ट स्टेज तक, बहुत ही ऊपर तक, कि इतना खाऊँगा कि खाने की बाद में इच्छा ही नहीं रह जाएगी कि नहीं नहीं अब नहीं। जैसे कोई चीज़ हम ज़्यादा खाते हैं तो बाद में देने के बाद क्या है, यार अब नहीं, अब मुझे नहीं चाहिए, काफ़ी हो गया। और ये यह वाम मार्गी कायदा है, यानी एक चीज़ को ज़्यादा ज़्यादा करने के बाद वह हमें पसंद नहीं, कोई भी, तो वह ज़्यादा अच्छा नहीं लगता ना। तो ये वाम मार्गी कायदा उन्होंने कहा है कि इस प्रकार से यह मैं ज़्यादा खाऊंगा तो बाद में मेरी खाने की इच्छा ही मर जाएगी। उस रात नींद में मैंने पता नहीं कितने ज़ोर से टेबल पर ठोकर मारी थी, यानी लात मारी थी, कि पाँच महीने बीत गए मोच ठीक नहीं हुई। यानी पाँच महीने संकल्प किया था, पाँच महीने तक वह पैर में, यानी किसी ने याद दिलाई, अरे अभी तक व्यायाम नहीं शुरू हुआ, क्या करूँ मेरे पैर में दर्द है, यानी टीस उठना, यानी क्या दर्द का अनुभव होना। तो मेरे पैर में टीस उठने लगती थी जैसे ही विचार आता था कि दौड़ना शुरू और व्यायाम करना। ये मन में विचार आया कि दूसरा मन कहता था अरे मेरे पैर में दर्द है, वो दर्द तब याद आता था। तब तक मन ऐसे चलने फिरने में कोई कठिनाई नहीं, वह ठीक से चल सकते थे, फिर सकते थे, केवल व्यायाम करने का कंटाला। इसीलिए वह विचार आया कि पैर में टीस उठने लगती थी। यानी जैसे कुछ बच्चों को आदत होती है पढ़ाई कहा कि सिर दर्द शुरू होता है, यार मेरा सिर दर्द हो रहा है, बाकी मोबाइल पर वीडियो गेम या वीडियो खेलते समय, वो गेम खेलते समय घंटों बीत जाते हैं, ना आँखें दर्द करती है, ना सिर दर्द करता है। लेकिन पढ़ाई शुरू की, अरे पढ़ाई देख देख कर, ये लेक्चर देख कर, ये नोट्स देख कर मेरी आँखें दर्द करने लगी, सिर दर्द करने लगा, शुरू हो जाता है। है कि नहीं? यह अनुभव अभी फ़िलहाल आप लोग करते होंगे कि गेम खेलने के लिए कितने समय चला जाता है, लेकिन फिर भी हमारा सिर दर्द नहीं करता। यानी ये मन की उपज है कि नहीं? वही लेखक की हालत है कि जैसे ही व्यायाम की बात आ जाती है तो पैर में दर्द शुरू होता है। जैसे आपको पढ़ाई कहा तो सिर में दर्द शुरू होता है और पढ़ाई बंद, खेल शुरू तो वह गायब। बाकी समय में सब कुछ चलता है, केवल पढ़ाई के लिए हमें तकलीफ होना शुरू हो जाता है। ऐसे अनुभव फिलहाल आप लोग भी करते होंगे, है कि नहीं? तो वह मन की उपज होती है, मन में यह बातें अक्सर आ जाती है। एक दिन रिक्शे पर बाजार जा रहा था, देखा फुटपाथ पर एक बूढ़ा वजन की मशीन सामने रखे घंटी बजाकर लोगों का ध्यान आकृष्ट कर रहा है। रिक्शा रोककर जो ही मैंने मशीन पर एक पाँव रखा, तोल का कांटा पूरा चक्कर लगाकर अंतिम सीमा पर थरथराने लगा, मानो अपमानित कर रहा हो। बूढ़ा आतंकित होकर हाथ जोड़कर खड़ा हो गया, बोला, दूसरा पाँव न रखिए महाराज, इस मशीन से पूरे परिवार की रोजी चलती है। आसपास से राहगीर हंस पड़े। मैंने पाँव पीछे खींच लिया। मैंने मन से बिगड़ कर कहा, मन साहब, सारी शरारत तुम्हारी है, तुम में दृढ़ता है ही नहीं। तुम साथ देते तो मोटापा दूर करने का मेरा संकल्प अधूरा न रहता। मन ने कहा, भाई जी, मन तो शरीर के अनुसार होता है, तुम में तो दृढ़ता की आशा ही क्यों करते हो? यहाँ बताया है कि एक दिन लेखक रिक्शा पर बाजार जा रहा था, तो फुटपाथ पर एक बूढ़ा वजन, जैसे आप कभी-कभी देखते होंगे बाजार में भी या कई जगह वो मशीन लेकर बैठते हैं वजन चेक करने के लिए, एक रुपया दो रुपये लेते हैं, आप खड़े हो जाते हैं, वजन चेक करते हैं। तो वह घंटी बजाकर लोगों का ध्यान आकृष्ट कर रहा था कि आओ भाई वजन करो।
रिक्शा रोककर जो ही मैंने मशीन पर एक पाव रखा, तो लेखक ने रिक्शा रोकी और एक पाव मशीन पर रखा उतरकर, तो तोल कांटा जो है पूरा चक्कर लगाकर अंतिम सीमा पर थरथराने लगा। यानी इनका वजन कितना बढ़ गया है, मानो अपमानित कर रहा हो कि अरे भाई तुम्हारा एक पैर का वजन इतना है, पूरा खड़ा हो जाएगा तो मैं टूट जाऊंगा। बूढ़ा आतंकित होकर हाथ जोड़कर खड़ा हो गया। बोला, दूसरा पाँव न रखिएगा महाराज, इसी मशीन से पूरा परिवार की आतंकित व्याकुल होकर डर कर वो तुरंत खड़ा हो गया और बोला, अरे महाराज मत खड़ा होना, इसी मशीन से पूरे परिवार की रोजी रोटी चलती है, जो पैसे मिलते हैं हमारा चलता है परिवार, आप खड़े रहेंगे तो पूरा मशीन ही टूट जाएगा। यह देखकर, यह सुनते ही आसपास के राहगीर हंस पड़े। मैंने पांव पीछे खींच लिया। उसे हंसते हुए देखकर लेखक ने अपने पांव यानी उतर गए। मैंने मन से बिगड़ कर कहा, गुस्सा होकर कहा, मन साहब सारी शरारत तुम्हारी है, यानी ये तुम्हारे कारण है। तुम साथ देते तो मैं व्यायाम करने के लिए तुरंत तैयार होता था, लेकिन तुम साथ नहीं देते, तुम में दृढ़ता है ही नहीं। दृढ़ता यानी दृढ़ निश्चय, पक्का निर्णय, वो है ही नहीं, बदल देते हो हर बार। तुम साथ देते तो मोटापा दूर करने का मेरा संकल्प अधूरा न रहता। उन्होंने कहा है कि मेरा संकल्प जो है मोटापा दूर करने का, वह अधूरा नहीं रहता यदि तुम साथ देते। तुम साथ ही नहीं देते, अपना मन में निर्णय ही नहीं होता। मन ने कहा, भाई जी मन तो शरीर के अनुसार होता है, मुझे मुझ में तुम दृढ़ता की आशा ही क्यों करते हो? यानी मन जो होता है वह शरीर के अनुसार होता है, तो तुम मुझ में ऐसी दृढ़ता की आशा क्यों करते हो? यहाँ यही बात लेखक ने बताई है कि मन जो विचार करता है उसी पर सब कुछ निर्भर होता है, मन को काबू में रखना चाहिए, यह बात यहाँ बताई है। खैर, यहाँ यह अपना पाठ पूर्ण होता है। एक बात यह कि यह पाठ मैंने अभी जो पढ़ाया वह थोड़ा फास्ट गया, यह आपको लगता होगा। मैंने इसलिए फास्ट लिया है या जल्दी जल्दी पढ़ाया क्योंकि यह पाठ अब इस साल परीक्षा में नहीं है, केवल जानकारी के लिए, क्योंकि पहला आधा पाठ हो गया था और गवर्नमेंट ने अभी जो 25% शिक्षण मंडल ने ओमिट कर दिया है वह उसमें यह लेसन है और इस लेसन पर परीक्षा में प्रश्न नहीं आएंगे। सो इसीलिए यह पाठ मैंने फास्ट ले लिया। अब आगे निबंध।
पहला निबंध होगा अपना। निबंध के लिए हंड्रेड पेज की बुक मैंने बताई है, उसी में निबंध लिखने हैं। मन के जीते जीत है, मन के हारे हार। यहाँ हर हुआ है, हार पाई चाहिए, मन के हारे हार। यह निबंध एक सुवचन के अनुसार यह निबंध निबंध का प्रकार है, वैचारिक निबंध। आप इस निबंध को किस तरह से लिखेंगे? अभी मन के बारे में हमने पाठ देखा ही है। तो मन के जीते जीत, मन के हारे हार। मन के हारे हार, हार यानी मन हार गया तो सब कुछ। अब निबंध यह वैचारिक जो है उसमें आपको यह बात ध्यान में रखनी है कि निबंध लिखते समय आपको पता ही है, अब नाइन्थ स्टैंडर्ड में है तो निबंध तीन विभागों में होता है, प्रस्तावना, विषय विवेचन और समापन। यानी आपका निबंध चार पैराग्राफ में, विषय विवेचन जो होता है वह दो परिच्छेद में होना चाहिए। प्रस्तावना तीन चार पंक्तियों की जो है वह होनी चाहिए निबंध से जुड़कर, और समापन यानी निबंध में आपने संक्षेप में क्या लिखा है या क्या विचार है वह निबंध उसमें ही आता है कि शब्दों का बंध एकत्रित लाना, और वह एक के बाद एक उसमें कहावतें, मुहावरे, इनका प्रयोग करेंगे तो आपका निबंध उतना ही अच्छा और सुंदर लगेगा, उतने अच्छे अंक आपको प्राप्त होते हैं। यदि कविता की कुछ पंक्तियाँ, किसी की कही हुई बातें वह अवतरणों में आपने निबंध में लिखी तो आपका निबंध सुंदर हो जाता है। निबंध विषय जो है वह क्रमवार उसे स्पष्ट करते जाना है, यानी कहीं भी कुछ भी बात लिखने से निबंध अच्छा नहीं होता। और इसीलिए निबंध लिखते समय पहले उस विषय को समझो, उस पर मुझे क्या लिखना है या क्या अपेक्षित है यहाँ, यह पहले सोचो मन में। मन में उसकी तैयारी करो कि मुझे इस विषय पर दिमाग में ये पहले लाओ कि इस विषय में कौन-कौन सी बातें आ सकती है। आपको शब्द मर्यादा भी है, सौ, सौ, एक सौ बीस या अस्सी से एक सौ शब्दों में निबंध लिखना है।
अब निबंध में सौ शब्द से थोड़े ज़्यादा गए तो आपको आपके अंक काटे नहीं जाएंगे, यानी केवल सौ ही शब्द होने चाहिए ऐसी कुछ बात नहीं है, उससे ज़्यादा हो सकता है तो भी चलता है। और शब्द यानी दो अक्षर मिलकर एक शब्द, जैसे मन के जीते जीत हैं, यह इसमें कितने शब्द है, मन, जीते और जीत है और के, यह गिने नहीं जाएंगे। इस प्रकार से के, है, मैं, मैं, ये शब्द नहीं गिने जाएंगे। दो शब्द से या दो से अधिक अक्षर से जुड़े हुए शब्द शब्द माने जाएंगे, यह बात भी ध्यान में रखिए। और इस तरह से निबंध लिखना है। इस निबंध में अपेक्षित, मैं संक्षेप में आप अपने विचारों से यह निबंध बहुत अच्छी तरह से लिख सकते हैं। विचार स्वतंत्र है क्योंकि वैचारिक है। मन के जीते जीत है, मन के हारे हार। वापस कहता हूँ, यहाँ हर दिखाई दे रहा है, वह हार यह शब्द है। आपका मन ही जो है वही सब कुछ करता है। मन ने ठान लिया तो आप कुछ भी कर सकते हैं, और मन ने हार मानी तो कुछ भी नहीं हो सकता। और इसीलिए मन पर काबू होना चाहिए। यह मन बड़ा विचित्र होता है। हर एक के शरीर में मन होता है। सभी ने कहा है यह मन, लेकिन मन दिखता कैसे है किसी ने नहीं जाना। तेरे मन में क्या चल रहा है, लेकिन मन निकाल कर दिखाओ तो नहीं। यह मन अजीब ऐसा रसायन है, यह मन एक अजीब ऐसी वस्तु है, ऐसे कहेंगे तो भी चलेगा कि मन, लेकिन दिखाई तो नहीं देती, तो ये मन है क्या? लेकिन मन में ही सभी विचार आते हैं, वह चाहे अच्छे हो चाहे बुरे हो, ये सभी आते हैं मन में। और मन ही हमें ऊंचाई पर ले जाता है या इरादे बुलंद करता है, और मन ही हमें नर्वस करता है, मायूस करता है। और इसीलिए कहा है, मन के जीते जीत है, मन के हारे हार। प्रस्तावना इस प्रकार से या इसके अलावा और भी अन्य ढंग से आप करना चाहेंगे तो उत्तम कर सकते हैं। फिर विषय की ओर मुड़ना है, क्योंकि आपको मैंने पहले ही बताया है शब्द मर्यादा, इसीलिए मैंने यह प्रस्तावना इतनी ही बताई। इसमें भी आप ऐसी ही होनी चाहिए ऐसा नहीं, इसके उपरांत भी आप अपने ढंग से इसे लिख सकते हैं।
किताबों को रिफ़र करो, परंतु कहीं से भी पूरी तरह से कॉपी मत करो, नकल मत करो। अपने विचार उसमें आने दो, ताकि बोर्ड एग्ज़ाम में जब ऐसे कुछ विषय आते हैं जिसकी आपके पास तैयारी नहीं, तब आप हड़बड़ा जाते हो। इसीलिए मन को और दिमाग को विचार करने के लिए बाध्य करो। तो यह विचार रेफर ज़रूर करो, बाकी किताबों में से निबंध ज़रूर पढ़ो, लेकिन देखकर बिल्कुल लिखो मत, अपने मन से लिखो। अब मन में विषय कि मन के जीते मन ही ऐसा होता है जो आपको बुलंद करता है। कोई भी निर्णय आप मन से लेते हैं और वह उम्मीद जो होती है मन में, वह यदि अच्छी या आप मन में निश्चय करते हैं कि यदि मैं ये कार्य करने में निश्चित सफल हो जाऊंगा, मुझे ये करना ही है, यह मन ने ठान लिया तो वह हो सकता है। मन के जीते जीत जो मन है उसे जीत, हमें कोई चीज़ करने के लिए या कोई संकल्प, कोई हमारा ध्येय जो है उसे प्राप्त करना है तो हम क्या करते हैं, मन में पहले ठान लेते हैं और मन ने ठान लिया तो कोई ऐसी बात नहीं है जो हम नहीं कर सकते। बड़े शक्तिशाली लोग होते हैं, लेकिन उनके मन ने हार मानी तो वह जीत नहीं सकते। परंतु कोई दुबला पतला व्यक्ति भी निर्णय कर लेता है कि मेरे मन में यह निर्णय कर लिया कि मैं ये प्राप्त करूंगा या यहाँ तक जाऊंगा, तो वह कर सकता है। यानी मन ही जो है वह आपको, आपके शरीर को, आपके मन सुदृढ़ तो शरीर सुदृढ़ होता है और सुदृढ़ शरीर में सुदृढ़ मन रहता है, ऐसे कहा जाता है। लेकिन आपका मन सुदृढ़ होना चाहिए। मन में ठान ली कि मन जीत लेगा, ये सब कुछ हासिल होगा, ये सब कुछ कर सकूंगा, तो निश्चित आप मन में वह प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन मन ही मायूस हो गया तो संभवतः आप कुछ नहीं कर पाएंगे। मन को अपने काबू में रखो। मन बिखर गया, यत्र तत्र भटक गया तो कभी सफल नहीं होंगे। जैसे मन जो होता है वह इस तरह से, जैसे मुट्ठी में बहुत सारे मोती आपने पकड़ कर रखे हैं, मुट्ठी खोली, मन जो मोती आपने पकड़े हैं वह बिखर गए, तो उसे संजोना, एकत्रित करना कठिन हो जाता है। या रेत जो फिसल गई हाथ में से तो उसे वापस एक एक करके सारी जगह फैल गई तो इकट्ठा करना मुश्किलात हो जाती है। उसी तरह मन बिखर गया, मन हार गया तो आप कुछ नहीं कर सकते। कई ऐसी घटनाएँ हो जाती है जिसके कारण मन मायूस होता है। हमें किसी बात में कभी कभी यश प्राप्त नहीं होता तो हमारा मन मायूस होता है। ऐसे समय में मन की कसौटी होती है, मन को तब हारने नहीं देना है, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। यह बात हमें ध्यान में रखनी है। हर बार हमें कोशिश करनी चाहिए और इसके लिए मन को सक्षम, सुदृढ़ करना चाहिए। यह बातें आप निबंध में लिख सकते हैं। या इसके उपरांत यह केवल मैंने छोटी सी बातें बताई है, पूरा निबंध नहीं, क्योंकि पूरा मैं ही बताऊंगा तो आपके विचार कैसे वहाँ व्यक्त होंगे। और इसीलिए इस तरह से उदाहरण और इस तरह से आप अपने विचार उसमें कि कई घटनाएं हैं वह उसमें डाल सकते हैं कि आपका मन जीतता है तो किस तरह से उल्लास प्राप्त होता है, किस तरह से आप खुश हो जाते हैं। मन जीतने के बाद या मन प्रसन्न है तो आसपास के वातावरण भी आपको किस तरह से प्रसन्न लगता है, सब कुछ सभी आनंदित है ऐसे लगता है। मन मायूस है तो सभी जगह आपको मायूसी दिखती है या आप उसके कारण किस तरह से दूसरों पर उसका असर डालते हैं, ये सारी बातें उसमें निबंध में आप लिख सकते हैं। तो यह बातें इस तरह से आप अपना निबंध तैयार कीजिए। उपसंहार समापन जो है उसमें यह बातें निबंध में जो आई हैं उसके अनुसार कि मन को हमेशा अपने काबू में रखना है, मन को हमेशा सकारात्मक, पॉजिटिव, निगेटिव कहीं भी नकारात्मक ऊर्जा नहीं ले आनी है। इसीलिए मन को काबू में लाने के लिए, मन पर अपना नियंत्रण रखने के लिए योगा जैसे माध्यम को ही अपनाना चाहिए। उसके कारण मन को सुदृढ़ करना चाहिए। मन को हमेशा प्रसन्न रखना है, मन पर अपना काबू होना चाहिए, मन अपने ऊपर काबू हावी नहीं होना चाहिए। यह बातें उपसंहार में लिखकर निबंध पूरा कर सकते हैं।
यहाँ तक निबंध का विषय मेरे ख्याल से समझ में आया होगा ही आपको। यदि कुछ कठिनाई हो तो आप पूछ सकते हैं ग्रुप पर, लेकिन मुझे लगता है कि यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। इसके उपरांत थोड़े से रेफरेंस आपको किताबें, यह मैंने पहले ही बताया वैचारिक निबंध है, आपको थोड़े बुक्स पढ़ने होंगे या विचार करना होगा और तब आपका निबंध सुंदर होगा। धन्यवाद। यह निबंध आपको लिखना है। वापस अगले पीरियड में मिलते हैं।